नमस्कार, maay mavali samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं शेख इस्माइल। आज़ादी के 75 वर्ष बीतने के बाद बेला तहसील के कुछ ग्रामीण इलाके आज पानी के लिए परेशान हैं, सड़कों के लिए मोहताज हैं, मूलभूत सुविधाओं का यहाँ पर अभाव है, नारकीय जीवन जीने के लिए मजबूर है। जिम्मेदार ऑफिसर कोई ध्यान नहीं देते, दफ्तरों के चक्कर काटे जाते हैं, शिकायत की जाती है, व्यवस्था जस की तस नहीं होती। ग्रामीण का आरोप है कि यहाँ मतदाता मात्र बनकर रह जाता है। आदिलाबाद जिले बेला तहसील के रायपुर गांव का ये चित्र है। रायपुर गांव की सरकारी दावों की पोल खुलती नजर आ रही है। सरकार हर गांव की सड़क को जोड़ने के दावे तो बहुत करती है, लेकिन रायपुर की ये तस्वीर है, उन दावों का दम निकाल रही है ये तस्वीर। रोड के अभाव में बहुत सारे लोग दम तोड़ चुके हैं। बीमारी के वक्त और प्रसव वेदन के समय पर सड़क के अभाव से परेशानियां उठानी पड़ रही है। कई बार दम तोड़ चुके हैं। इस गांव का पर्दाफाश करने के लिए maay mavali news network उस गांव में पहुंची। बेला जोन गणेशपुर पंचायत के रायपुर तांडा गांव पहाड़ी इलाके में है। 40 साल पहले बसा ये गांव, यहाँ पर मथुरा समाज के 50 कुटुंब रहते हैं। सरकार की ओर से पहुंचने वाले योजनाएं गांव तक नहीं आ रहे हैं। पीने का पानी, सड़क का अभाव, राशन के लिए कई किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। इस सड़क को बनाने में न कोई राजनीतिक दल और न कोई सरकार कोई दिलचस्पी ले रही है। एक तरफ हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, लेकिन बेला जोन रायपुर गांव में सड़क और पानी का सुविधा उपलब्ध नहीं है। क्या यही हमारी प्रगति है?
ये बराबर सार भी नहीं आता, एक दिन आता एक दिन वो रास्ता खराब है करके वो लाना बोले तो सोन खा जाना, नहीं तो छपरी जाना, बेला जाना। हमारी परेशानी परेशानी हो रही। हमको रोड होना और हमको पानी होना, हमको रोड अच्छा होना, हमको सरपंच ये बुढ़े बुढ़ी वैसा परेशानी है। उसके लिए डिलीवरी को ये रोड होना, आके हमको देख रहे नहीं, हमको कोई बात नहीं, हमको फर्स्टा बार रोड होना का यहाँ पे गणेशपुर को होना, हमको जाना आना बोले तो बहुत तकलीफ होता, उसके लिए ग्राम पंचायत को होना।